पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत फॉर्म भरने वाले दर्जी टेलर को कब सिलाई मशीन मिलेगी और पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत फॉर्म भरने की अंतिम तारीख क्या है? नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. क्या आपको पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत टूल किट खरीदने के लिए यानी कि सिलाई मशीन आदि खरीदने के लिए आपको पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर मिले या फिर नहीं मिले, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, पीएम विश्वकर्मा योजना केंद्र सरकार की योजना है। इस योजना के अंतर्गत 18 प्रकार के पारंपरिक काम करने वाले कामगार अपना फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भर दिया तो आज हम आपको बताएंगे कि टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर आपको कब तक मिल जाएंगे। पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत अब तक एक करोड़ पचास लाख से ज्यादा फॉर्म भरे जा चुके हैं, जिसमें से छप्पन लाख से ज्यादा फॉर्मों को पहले स्टेज पर वेरीफाई कर दिया गया और बाईस लाख से ज्यादा फॉर्मों को दूसरे स्टेज पर वेरीफाई कर दिया गया। वहीं तीसरे स्टेज पर सात लाख चौरासी हजार से ज्यादा फॉर्मों का वेरिफिकेशन हो चुका है और चार नंबर स्टेप पर सात लाख तेईस हजार से ज्यादा पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भरने वालों को टूलकिट खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए, वहीं ट्रेनिंग में हर दिन पाँच सौ रुपए, पंद्रह दिन की ट्रेनिंग होगी, साथ ही एक लाख रुपए ऋण भी दिया जाएगा और दूसरी किस्त में दो लाख रुपए लोन भी दिया जाएगा। तो पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भरने वाले लगभग सात लाख से ज्यादा लाभार्थियों को इस योजना का लाभ अब तक मिल चुका है। दोस्तों, पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म भरने की कोई लास्ट तारीख अभी तक जारी नहीं की गई, यानी कि आप पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भर सकते हैं। अभी तक कोई लास्ट तारीख निर्धारित नहीं की गई है कि आप इस तारीख तक पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म बिल्कुल फ्री में भरा जाता है। आप अपने नजदीक किसी भी जन सुविधा केंद्र, कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर फॉर्म भरवा सकते हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भरने वाले अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु 18 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। साथ ही लाभार्थी द्वारा स्वयं रोजगार के लिए या फिर व्यवसाय के लिए किसी भी प्रकार की क्रेडिट आधारित स्कीम जैसे केंद्र सरकार की पीएमईजीपी, पीएम स्वनिधि, मुद्रा या फिर राज्य सरकार की स्कीमों के अंतर्गत ऋण प्राप्त किया हुआ नहीं होना चाहिए। अगर किसी ने पाँच साल पहले इन योजनाओं में लाभ लिया है तो वो इस योजना के लिए पात्र हैं। साथ ही पीएम विश्वकर्मा योजना में केवल एक ही परिवार का सदस्य लाभ ले सकता है। साथ ही सरकारी सेवा में लगे लोग तथा उनके परिवार के सदस्य इस स्कीम के अंतर्गत पात्र नहीं है, यानी कि जिनके घर परिवार में सरकारी कर्मचारी हैं वो इस पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म नहीं भर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत कौन-कौन फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि क्या-क्या काम करने वाले फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद में हम आपको बताएंगे कि अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो आपके फॉर्म का स्टेटस क्या है, अभी आपको कब तक पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर मिल जाएंगे, कब आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा, कब आपको आईडी कार्ड दिया जाएगा।
तो पीएम विश्वकर्मा योजना में 18 प्रकार के पारंपरिक काम करने वाले फॉर्म भर सकते हैं, जैसे एक नंबर कारपेंटर सुतार बड़े का काम करने वाले फॉर्म भर सकते हैं, नाव निर्माता फॉर्म भर सकता है, अस्तरकार फॉर्म भर सकता है, ब्लैक स्मिथ यानी कि लोहार फॉर्म भर सकते हैं, हथौड़ा और टूलकिट निर्माता फॉर्म भर सकता है, ताला बनाने वाला फॉर्म भर सकता है, सोना चांदी आधारित काम करने वाले सुनार फॉर्म भर सकते हैं, मिट्टी आधारित काम करने वाले कुमार फॉर्म भर सकते हैं, पत्थर आधारित काम करने वाले मूर्तिकार, पत्थर तराशने वाले, पत्थर तोड़ने वाला फॉर्म भर सकता है, चर्म आधारित काम करने वाले मोची, चर्मकार, जूता बनाने वाला, फुटवेयर कारीगर फॉर्म भर सकता है, निर्माण का काम करने वाला यानी कि कंस्ट्रक्शन में राजमिस्त्री का काम करने वाला फॉर्म भर सकता है, अन्य में बास्केटबॉल या फिर चटाई झाड़ू बनाने वाला, केयर बुनने वाला, गुड़िया और खिलौने बनाने वाला, नाई फॉर्म भर सकता है, मालाकार फॉर्म भर सकता है, धोबी फॉर्म भर सकता है, दर्जी फॉर्म भर सकता है और फिशिंग नेट मेकर भी फॉर्म भर सकता है। तो दोस्तों पीएम विश्वकर्मा योजना में ये 18 प्रकार के पारंपरिक काम करने वाले कामगार फॉर्म भर सकते हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत टूलकिट सहायता के लिए पंद्रह हजार रुपए मिलेंगे, जिसे आपको वापस नहीं जमा करवाना होता है। साथ ही पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत प्रमाण पत्र दिया जाएगा, पहचान पत्र भी दिया जाएगा। पीएम विश्वकर्मा योजना में प्रशिक्षण दिया जाएगा और हर दिन पाँच सौ रुपए दिए जाएंगे और पांच परसेंट ब्याज दर के साथ में एक लाख रुपए पहली किस्त मिलेगी, वहीं दूसरी किस्त दो लाख रुपए पांच परसेंट ब्याज पर बिना गारंटी के दिए जाएगी। अगर आपने पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भर दिया तो सबसे पहले आप अपने फॉर्म का स्टेटस चेक कर लें। ऑफिशियल पोर्टल पर यहाँ पर मिलता है लॉगिन, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है अप्लीकेंट बेनिफिशियरी लॉगिन। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। ऑफिशियल पोर्टल के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यहाँ पर आपने पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भरते समय जो मोबाइल नंबर दिए थे वही मोबाइल नंबर हमें यहाँ पर टाइप कर देना है, यानी कि हमारे आधार कार्ड से जुड़े हुए मोबाइल नंबर हमें यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद में ये जो कैप्चा कोड दिए गए हैं ये हमें टाइप कर देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों हमने जो भी यहाँ पर आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर टाइप किया है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी हमें यहाँ पर टाइप कर देना है, छह अक्षर का ओटीपी है। ओटीपी टाइप करने के बाद में कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो डैशबोर्ड इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप ये चेक कर सकते हैं कि पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत आपने फॉर्म भर दिया, लेकिन अभी तक आपको पंद्रह हजार रुपए ई वाउचर मिले या फिर नहीं मिले, आपको स्किल ट्रेनिंग मिली या फिर नहीं मिली, आपका फॉर्म का स्टेटस क्या है, सब कुछ जानकारी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर पीएम विश्वकर्मा रजिस्ट्रेशन के स्टेप चेक कर लेना है। यहाँ पर आधार ई केवाईसी कंप्लीट किया गया है, उसके बाद में पीएम विश्वकर्मा का रजिस्ट्रेशन किया गया और अप्रूव्ड होने के बाद में हमारा सर्टिफिकेट है वो जनरेट किया जाएगा। तो आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर अगर जनरेट हो चुका है तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत हमने फॉर्म भर दिया, सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड जनरेट होने के बाद में हमें यहाँ पर पंद्रह हजार रुपए दिए जाएंगे, वो ट्रेनिंग के बाद में दिए जाएंगे, यानी कि स्किल ट्रेनिंग होगी। दो तरह की स्किल ट्रेनिंग होती है, पंद्रह दिन की भी होती है और सात दिन की भी होती है और हर दिन पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं। स्किल ट्रेनिंग आपके क्षेत्र में ही होगी, यानी कि हमारे ब्लॉक में ही हमें ट्रेनिंग दी जाएगी। और दोस्तों योजना के अंतर्गत जो हमें टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर दिए जाएंगे, ये निर्धारित स्टोर पर ही ई वाउचर जमा होंगे, यानी कि एक स्टोर निर्धारित किया जाएगा कि वहां से आप टूल किट खरीद सकते हैं, वहां पर ही ये ई वाउचर जमा होंगे और ई वाउचर के बदले में हमें सामान दिया जाएगा। उदाहरण के तौर पर अगर कोई दर्जी है तो उसे सिलाई मशीन दी जा सकती है, अगर कोई सुतार का काम करता है तो सुतार का काम करने से संबंधित जो औजार हैं वो दिए जाएंगे। और ये पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर हमें स्किल ट्रेनिंग के बाद में ही दिए जाएंगे। पीएम विश्वकर्मा योजना का एप्लीकेशन स्टेटस आप यहां से चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म का स्टेटस क्या है, यानी कि कहां पर आपका फॉर्म पेंडिंग है, यहां से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत सात लाख से ज़्यादा व्यक्तियों को पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर मिल चुके हैं। सात लाख से ज़्यादा व्यक्तियों को ट्रेनिंग दी जा चुकी है, यानी कि स्किल ट्रेनिंग भी दी जा चुकी है, सर्टिफिकेट दिया जा चुका है, आईडी कार्ड भी दिए जा चुके हैं। अब हम आपको पीएम विश्वकर्मा योजना के लोन के बारे में बताते हैं कि अगर आपने फॉर्म भरते समय लोन को सिलेक्ट किया है, यानी कि अगर आपने क्रेडिट सपोर्ट में यस को सिलेक्ट किया है तो आपको पहली बार एक लाख रुपए मिलेंगे। पाँच परसेंट ब्याज के साथ में आपको अट्ठारह महीने में वापस जमा करवाने हैं। तो दोस्तों एक लाख रुपए का 18 महीने का पाँच परसेंट ब्याज दर के अनुसार जो ब्याज होगा वो लगभग सात से आठ हजार रुपए होगा। तो 18 महीने में ईएमआई के द्वारा लगभग एक लाख सात आठ हजार रुपए वापस जमा करवाने होंगे। जब हमारी पहली किस्त पूर्ण हो जाएगी तो उसके बाद में दूसरी किस्त में दो लाख रुपए दिए जाएंगे और तीस महीने में पाँच परसेंट ब्याज के साथ में वापस जमा करवाने होंगे। अगर आपने यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म भरते समय यस की जगह मे बी लेटर को सेलेक्ट किया हुआ है, यानी कि आपने यस को नहीं सेलेक्ट किया हुआ है तो आपको लोन नहीं मिलेगा। यानी कि अगर आप बिना लोन के भी पीएम विश्वकर्मा योजना में आप फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि अगर आपको टूल किट के लिए पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, सर्टिफिकेट चाहिए, आईडी कार्ड चाहिए, अगर आपको लोन नहीं चाहिए तो यहाँ पर आप मे बी लेटर सेलेक्ट कर सकते हैं। लोन जो दिया जाता है वो पहली बार में पचास हजार रुपये से लेकर एक लाख रुपए के बीच में दिया जाएगा। पचास हजार रुपये से कम नहीं मिलेगा और एक लाख रुपए से ज़्यादा नहीं मिलेगा। साथ ही दोस्तों आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि पीएम विश्वकर्मा योजना में जो हमने बैंक खाते की डिटेल दी है उसी बैंक खाते में हमें लोन मिलेगा और उसी बैंक खाते में ट्रेनिंग के दौरान जो हमें हर दिन पाँच सौ रुपये मिलेंगे इसी बैंक खाते में मिलेंगे। साथ ही टूल किट खरीदने के लिए जो हमें पंद्रह हजार रुपये मिलेंगे वो भी इसी बैंक खाते में मिलेंगे। तो दोस्तों पीएम विश्वकर्मा योजना में फॉर्म भरने वाले अपने फॉर्म का स्टेटस है वो चेक कर लें, कहीं उनका फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं हो गया है, तो अपने फॉर्म का स्टेटस चेक कर लें और स्किल ट्रेनिंग के बाद में हमें टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए दिए जाएंगे। तो दोस्तों पीएम विश्वकर्मा योजना में दर्जी टेलर का काम करने वाले हैं, अब उनको फ्री में सिलाई मशीन कब मिलेगी ये आप ऑनलाइन स्टेटस चेक कर सकते हैं। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि फ्री में सिलाई मशीन नहीं मिलेगी।
सिलाई मशीन खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर दिए जाएंगे। तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि पीएम विश्वकर्मा योजना के फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, यानी कि टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह हजार रुपए के ई वाउचर कब तक मिल जाएंगे। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, कुछ नया सीखने को जानने को जरूर मिला होगा। ऐसे ही आपके काम आने वाले वीडियो हर दिन लेकर आते रहेंगे। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।